तो दोस्तों आज के वीडियो में हम पूरा बात करेंगे कि एक्चुअल में जो एंटरप्रेन्योर जो वर्ड है इसका मीनिंग क्या होता है, एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती है और कैसे आप एक एंटरप्रेन्योर बन सकते हो, क्या-क्या चीजें आपके ध्यान में रखने की जरूरत है ताकि आप लोग समाज का जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर पाओ। कैसे होगा, क्या होगा, ये वीडियो में आपको पता चलेगा। बस आपको एक काम करना है, ये वीडियो को एंड तक देखना है। बहुत ही खूबसूरत सा टॉपिक है और आज के जमाने में बहुत ज्यादा ट्रेंडिंग है। तो सबसे पहले समझते हैं कि एंटरप्रेन्योर होता क्या है। तो मैं आपको दो एग्जाम्पल्स के थ्रू बताने जा रहा हूं, ठीक है, थोड़ा समझने की कोशिश करो। एक लोग होते हैं जो बिजनेस करते हैं, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं दोस्तों, बिजनेसमैन। क्या बोलते हैं दोस्तों, उसको हम लोग बोलते हैं बिजनेसमैन। लड़कियां भी हो सकती है तो बिजनेस वुमेन बोलना चाहिए, लेकिन उनको भी बिजनेसमैन ही कहा जाता है। तो हमारा वो पहले से ही मैन के हिसाब से कंसीडर किया जाता था, लेकिन वो बात जाने तो आज उसके ऊपर डिस्कशन नहीं करेंगे। तो बिजनेसमैन हो गया, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो, बिजनेसमैन कहलाता है अगर वो बिजनेस करता है। और दूसरा जो कैटेगरी होता है वो होता है, उसको बोलते हैं हम लोग एंटरप्रेन्योर, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंटरप्रेन्योर बोलते हैं। अब इसका मतलब है क्या? अब बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं ना जिनको लगता है कि एंटरप्रेन्योर बनना भी मतलब बिजनेसमैन बनना होता है, लेकिन मैं आपको बता दूं दोनों में बहुत फर्क है। एक बिजनेसमैन जो होता है, नॉर्मली समझ लो कि आपके पास एक आम का बगीचा है, आपके पास क्या है, एक आम का बगीचा है। वो आम के बगीचे में बहुत सारे आम के पेड़ है, आम के पेड़ में बहुत सारे आम आते होंगे। तो आपने क्या किया, उस आम को निकाला, जो भी आम होगा, ठीक है, जो भी आम होगा, मैंगो बोल लो, वो मैंगो को निकाला और क्या कर दिया, उसको मार्केट में बेचा, ठीक है। मार्केट में जैसे आपने बेचा, समझ लो वो मैंगो का झाड़ उगाने में, उसको पानी डालने में, उसको, उसमें देखभाल करने में आपने किसी व्यक्ति को रखा है, किसी आदमी को रखा है, उसमें खाद वगैरह डालना पड़ेगा, फर्टिलाइजर डालना पड़ेगा, ऐसे बहुत सारी केयर वगैरह, फिर पैकिंग वगैरह हो गया, बॉक्स में डालना, वो सभी में आपका समझ लो क्या हो रहा होगा, कुछ खर्चा आ रहा होगा। तो समझ लो कि आपने उस एक केजी मैंगो के ऊपर आपका जो खर्चा है नॉर्मली वो आ रहा है फोर्टी रुपीज का, ठीक है। समझ लो कि आपके वो एक केजी मैंगो के ऊपर आपका खर्चा आ रहा है फोर्टी रुपीज और आप मार्केट में उस चीज को, आप मार्केट में उस चीज को बेच रहे हो समझ लो एटी रुपीज में, पर केजी के हिसाब से मैं बात बोल रहा हूं। तो यानी कि अगर आप एक ऐसे व्यक्ति हो कि आपने आम कहीं से लिया या फिर आपका खुद का बगीचा है वहां से लिया और आपने मार्केट में जाके उसको बेचा, जहां पे भी बेचा जाता है वहां पे बेचा, तो आप क्या कर रहे हो, फोर्टी रुपीज में आपको मिल रहा है, एटी में आप बेच रहे हो, तो कहीं ना कहीं आप चालीस रुपया कमा रहे हो। तो ये जो आपने किया वो क्या किया, आपने बिजनेस किया, वो आपने बिजनेस किया, कहीं से कुछ चीज लाया और अपना मार्जिन रखा, मार्जिन मतलब अपना एक्स्ट्रा पैसा जितना आप कमाना चाहते हो मार्केट रेट के हिसाब से वो रखा और उसको बेचा। तो यानी कि वो जो एक व्यक्ति होगा उसने आम का बगीचे से आम का आम निकाला और उसको पैकिंग वगैरह करके बेच दिया, तो उसको चालीस रुपए कमाई हो गया। सेम उसी प्रकार यहां पे एक दूसरा व्यक्ति है, वो क्या करता है, सेम बगीचे से क्या करता है, एक मैंगो लेता है, ठीक है, एक केजी मैंगो लिया उसने, समझ लो कि वो मैंगो वो ले रहा है, वो मैंगो जो ले रहा है वो अगेन सेम ले रहा है, फोर्टी रुपीज पर केजी के हिसाब से ले रहा है। इसने भी फोर्टी रुपीज का खर्चा किया, इसने भी फोर्टी रुपीज पर केजी के हिसाब से खर्चा किया, लेकिन ये ना, ये अब मार्केट नहीं जा रहा है, ये अब मार्केट नहीं जा रहा है बेचने के लिए, जो इसने एटी रुपीज में बेचा था अब ये मार्केट नहीं जा रहा है। ये क्या करेगा, ये मैंगो का एक किलो जो मैंगो उसने नहीं लिया ना, ये मैंगो का अब वो क्या कर रहा है, जूस निकाल रहा है। वो क्या कर रहा है, मैंगो का जूस निकाल रहा है। और वो जूस जब निकाला उसने तो समझ लो एक किलो का मैंगो है तो उसमें कम से कम दो लीटर तो आराम से जूस निकल जाएगा। एक किलो मैंगो बहुत होता है, तो उसने दो लीटर का क्या निकाला, जूस निकाला। अब दो लीटर जूस निकालने के बाद उसने क्या बनाया, बॉक्सेस बनाए, ऐसे बॉक्सेस बनाए, कार्डबोर्ड के बॉक्सेस होते हैं या फिर प्लास्टिक के बॉक्सेस बनाए उसने। आप, आपने देखा होगा ऐसे ऐसे कंटेनर्स होते हैं बॉटल जैसे। बॉटल का समझ लो एक का प्राइस है दस रुपया, तो दो लीटर बनाया, एक लीटर का एक लीटर का ये, और ये बॉक्सेस बनाने के बाद उसने एक बॉक्स को, वन बॉक्स को जो है बेचा दोस्तों वन फिफ्टी रुपीज में। एक बॉक्स को मतलब एक लीटर के जूस को उसने वन फिफ्टी में बेचा। तो टोटल एक्चुअली कितने बेचेगा वो, one fifty plus one fifty, तीन सौ रुपए में उसने बेचा। टोटल उसका खर्चा कितना लगा, चालीस रुपया ये, चालीस रुपया ये, दस रुपया पैकिंग, दस रुपया पैकिंग, बीस रुपया, और समझ लो और तीस रुपया हम ऐड कर देते हैं जो उसको जूस निकालने में लगा होगा, तो तीस प्लस बीस इज पचास एंड फोर्टी is ninety rupees. तो वो इंसान ने नाइंटी रुपीज खर्चा किया और बेच कितने में रहा है, thirty rupees, sorry three hundred rupees में बेच रहा है। तो कहीं ना कहीं यहां पे आपको सीधा सीधा नजर आ रहा होगा कि यानी कि यहां पे उसका जो प्रॉफिट है वो कहीं गुना ज्यादा बढ़ गया। और यहां पे उसने नॉर्मल धंधा नहीं किया, उसने बिजनेस नहीं किया, उसने दिमाग लगाया, उसने क्या किया, उसने कुछ चीज को चेंज किया, वो कहलाएगा एंटरप्रेन्योर। अगर आप कोई चीज ले रहे हो, उसमें इनोवेट कर रहे हो, उसमें कुछ नयापन ला रहे हो, तब वो चीज क्या कहलाता है दोस्तों, उसको हम लोग कहते हैं कि वो जो इंसान है ना, वो एक बिजनेसमैन नहीं है कि कहीं से लाया और अपना प्रॉफिट रखे कहीं पे बेचा, वो एक एंटरप्रेन्योर है, यानी कि उसने इनोवेट किया उस चीज को और अपने हिसाब से उसने मार्केट में बेचा या फिर सर्विस प्रोवाइड की, तो उसको हम लोग बोलेंगे एंटरप्रेन्योर। समझ में आया? तो एक बेसिक बिजनेसमैन कहीं से लाया कहीं पे बेचा, प्रॉफिट कमाया, कहीं से लाया उसको रिनोवेट किया, नया चीज बनाया, हो सकता है कुछ चेंजेस किया, फिर उसको वापस से बेचा और गुना दस गुना ज्यादा पैसे कमाया, तो वो ये काम कर रहा है। तो ये था बिजनेस क्या होता है, एंटरप्रेन्योर क्या होता है, ये मैंने बता दिया। अब बनना कैसे एंटरप्रेन्योर? देखो सबसे पहले एंटरप्रेन्योर जिसको भी बनना है उसके माइंड में एक चीज होना चाहिए, you have to prob you have to solve सब problem, you have to solve सब प्रॉब्लम ऑफ द सोसाइटी. अब जैसे कि जितने भी बड़े बड़े एंटरप्रेन्योर आप ले लो, मैं एग्जांपल्स बहुत सारे दूंगा, बहुत सारी ऐसी कंपनीज खुली। एंटरप्रेन्योरशिप मतलब क्या होता है कि आपके पास आपने कोई कंपनी खोली, अब आप एंटरप्रेन्योर कैसे कहलाओगे? मैं बेस्ट एग्जांपल कुछ ना कुछ एग्जांपल्स यहाँ पे मैं देने की कोशिश करता हूं। देखो यहाँ पे, ठीक है, ध्यान से देखना जो चीज मैं अभी बता रहा हूं। आपने ओला का नाम सुना है क्या? ओला, ओला उबेर, ये नाम सुना है आपने? आपने जोमैटो का नाम सुना है क्या दोस्तों? जोमैटो। आपने जीरोधा का नाम सुना है क्या? ठीक है ना, ये सभी में से किसी ना किसी चीज का आपने नाम सुना होगा। आपने एमबीए चाय वाला का नाम सुना है क्या? देखो मैं आपको बताता हूं, अभी ये चीज का नाम मैं बता रहा हूं। अब ये जो कुछ नाम मैं ऐसे ही ले रहा हूं, बहुत सारे इसके अलावा भी अगर आप देखोगे तो there were so many people, ठीक है ना। ये सभी चीज मैं आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि जैसे मैंने बोला कि अगर आपको एंटरप्रेन्योर बनना है तो आपको कुछ यूनिक करना पड़ेगा। बिजनेस करना आम बात हो गया है, एक किराना का दुकान आप डालते हो, उसमें चावल गेहूं राशन का सामान बेचोगे तो आप बिजनेसमैन कहलाओगे, उसको भी बिजनेसमैन बोलते हैं क्योंकि वो भी बिजनेस कर रहा है। लेकिन एक एंटरप्रेन्योर जो होता है ना, वो अलग होता है। एंटरप्रेन्योर क्या करता है कि समाज में जो चीज नहीं है, मार्केट में जो चीज नहीं है, उसको कैसे क्रिएट कर सकता हूं। जैसे एग्जांपल समझो ओला उबेर। ओला उबेर क्या करते हैं, टैक्सीज चलाते हैं। टैक्सीज तो पहले भी चलती थी, टैक्सी जो थी जब से मतलब समझ लो फोर व्हीलर्स चल रही है तब से टैक्सी चल रही है, ऑटो रिक्शा चल रही है, लेकिन ये ओला उबेर इतना पैसे कैसे कमा ली, करोड़ों की कंपनी, इतनी बड़ी कंपनी कैसे बन गई, इनके जो फाउंडर है, ठीक है, उन्होंने इतना पैसा कैसे बनाया, इतनी बड़ी कंपनी कैसे बन गई? तो उन्होंने क्या किया, प्रॉब्लम को सॉल्व किया। यानी कि ओला उबेर क्या है, आज के डेट में आपको यहां से, मैं समझ लो एक जगह पे रहता हूं और उसी के दरवाजे के बाहर आपको एक टैक्सी मिलनी चाहिए, आपको थोड़ा चल के बाहर नहीं जाना पड़ेगा कि यार ये टैक्सी है, टैक्सी हाथ दिखा के या फिर सिटी मार के लोग बुलाते हैं ना, ये टैक्सी ये रिक्शा ऐसा बुलाते हैं ना, तो वो ना करना पड़े। आपको बस क्या लगेगा, एक स्मार्टफोन लगेगा जो कि आज के डेट में सबके पास है। वो स्मार्टफोन आपने लिया, उसमें एप्लीकेशन है ओला उबेर का, टाइप किया कहां से पिक करना है वो डाला, लोकेशन कहां पे ड्रॉप करना है वो लोकेशन डाला, कितना पैसा लगेगा सब आपको सामने दिखाएगा। खिचखिच नहीं होगा पैसे का, अरे नहीं दो सौ, वो बोलेगा नहीं डेढ़ सौ, कुछ झिक नहीं। उसने वो प्रॉब्लम को सॉल्व किया, सीधा हम लोग बुक करेंगे, आएगा ऑटो या फिर फोर व्हीलर आएगा या फिर जो भी आएगा, जो भी कार है वो आएगा, आपको पिक करेगा और जहां पे छोड़ना रहेगा वहां पे छोड़ेगा। सेफ्टी रहेगा, air condition car, non AC car, सब चीज आपको अवेलेबल है। तो ये प्रॉब्लम उन्होंने सॉल्व किया कि आपको जो डर डर जाके ढूंढना पड़ेगा टैक्सी को, रिक्शा को, वो करना नहीं पड़ेगा, आपकी जगह पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम उन्होंने सॉल्व किया और ये लोग बहुत पसंद कर रहे हैं, खासकर बहुत सारे ऐसी ऐसी जगह जहां पे बहुत तकलीफ होती है। मुंबई जैसे शहर में आपने बस लोकेशन डाला, ओला आपके सामने आ गया, बड़े बड़े लोकेशन पे जाओ, आपने डाला, मिल जाएगा। तो ये एक प्रॉब्लम हो गया। जोमैटो, जोमैटो क्या करता है, जोमैटो कंपनी क्या करती है, वो करती है कि यार बहुत बड़े बड़े जो जगह पे, अलग अलग जगह पे आप जाओगे तो आपको अगर भूख लग रही है तो आप किसी रेस्टोरेंट में जाओगे खाना खाने के लिए, तो समझ लो वो रेस्टोरेंट दूर है, समझ लो आप एक घर पे रहते हो, आप घर पे हो और आपको अभी खाने का मन कर रहा है कुछ चटपटा, तो आप जाओगे क्या बाहर, बारिश हो रही है या फिर कुछ भी हो रहा है, जाओगे क्या, मन कर रहा है मेरे, तो वो चीज जो है वो मिलती है दो किलोमीटर दूर, चार किलोमीटर दूर, तो लेकिन आपको कहीं जाने का मन नहीं कर रहा और आपको ऐसा लगता है कि यार मुझे घर बैठे बैठे वो चीज मिलनी चाहिए। तो जोमैटो में आप जाओगे, एप्लीकेशन है, मोबाइल में जाओ, एप्लीकेशन में जोमैटो में जो खाना है, जो रेस्टोरेंट में जाना है, गए, ये मुझे खाना है, डाला, उसमें पैसा ऐड किया, आ गया आपके घर में पार्सल, डिलीवरी बॉय लेके आ जाएगा। जोमैटो, स्विगी, बहुत सारे एग्जांपल्स है ना ऐसे। तो ये करते हैं, इन्होंने भी प्रॉब्लम को सॉल्व किया कि जो इंसान को बाहर जाना पड़ता था खाना लाने के लिए, अगर पार्सल भी लाना है तो आपके घर बैठे बैठे वो चीज आएगा। पेटीएम है, मैंने नाम नहीं लिखा लेकिन पेटीएम है, ठीक है ना, बहुत सारे एप्लीकेशन है, फोन पे, गूगल पे, आ, फिर यूपीआई वाले, पेटीएम वाले। जीरोधा क्या करता है, पहले स्टॉक मार्केट में जाना पड़ता था ट्रेडिंग के लिए, ऑफलाइन चीजें होती थी, अभी ऑनलाइन हो गया, घर बैठे बैठे आप स्टॉक खरीद सकते हो, बेच सकते हो, करेक्ट है, ट्रेडिंग कर सकते हो। एमबीए चाय वाला क्या किया उन्होंने, चाय बेचता है वो भी, लेकिन उसका जो आउटलेट है वो अलग तरीके से है, ठीक है ना। तो ये एंटरप्रेन्योर्स कहलाएंगे, ये क्या कहलाएंगे, ये एंटरप्रेन्योर्स कहलाएंगे। There are so many other entrepreneurs, बड़े बड़े लोग हैं यार, मैं तो सिर्फ दो चार एग्जांपल लिखा है, मैं बताऊंगा तो थक जाऊंगा और आप वीडियो भी बहुत लंबा हो जाएगा, आप बोर हो जाओगे। तो।